असलाम अलेकूम बसमिलाहरमारे रहीम आज मैं बना रही हूँ निहारी मटन की निहारी बना रही हूँ यह घर के मसालों से बनाओंगी और प्रेशर कुकर में बनाएंगे तो यह बहुत ही छटपट से बन जाएगी और बहुत ही मज़े की बनती है तो इसके लिए पहले मैं गफिक बनाऊंगी इसके मैं पहले नियारी का मसाला बना रहहंretenकर इसके लिए मैंने अपर अजवाईन लिए है आधी टी-सपून चारों मैंने हैं यह स्वी ऐग एक साफ जेरा बना यह से खरण धन्या है यह मैंने 21 ब्रबल लया इस AND मैं यह इसका बड़ी यह दोली है तो दल्चीनी का टुकड़ा है और छोट चोटासा जावित्री की और आधा जय पत्ता है इन्कों मैंने रोस्ट नहीं करना है तो यह नीहारी का श्राइपला श्रार एंटी नहीं कम है यह पूल गटेश प्लिट नहीं करना है इसका पाँच और दूसी तरफ यहां पर मैं पोटली बनाऊंगी, तो पोटली के यह मसाले हैं, इसमें मैंने सौफ ली है, जीरा लिया है, और काली मिर्श्री है, तीनों मैंने एक एक टी स्पून लिया है, और खड़ा धनिया मैंने एक टेबल स्पून लिया है, इसके अलवा मैंने एक पोटली को अच्छा से बंद करेंगे लाइट लुब बंद करेंगे पिलकुल किसके नहीं क्योंकि मसाले पखेंगे तो फूल ले की जगह जाएगे तो थोड़ी सी लुब बनाएंगे इस तरह से हाप पूटली बना सकते हैं से क्या होगा मसाले भार भी नहीं जाएंगे और यहां पर एक पूर्ट लेंगे इसे और प्रस्सवार हसार में खुलेंगे तो इसकी जाएगा है तो हैंने मने चाईबल स्पुन गी लिया है भी लिया तो जाएं उसे खर्शाई से कि निहारी का और ईखेंड़ी का गोश्च देतchu बोड़क निहारी का गोश्च देतार इस यह मैंने 750 g लिया है तीन बाव यह डालेंगे इसमें सॉते करेंगे और यह जो दो साइज के प्यास जाएंगे बड़ा एक चोटा है इसको मैंने रफली चॉप कर लेना है यह डालेंगे एक टीस्पून हल्दी और धाई टीस्पून मैं इसमें नमक डाल रही हूँ साथ में जो प्यास मैंने दिखाए थे उस प्यास को मैंने रफली कार्ट के इसमें डाल दिया है और यहां पर दो टेबल स्पून लेजन अद्र का पेस जाएगा अभी मैं एक ही टेबल स्पून डाला है मैंने फिर तयार करके इसमें बाखी का एक टेबल स्पून अड़ कर द ऑनडरा में टालाए मेरे पास पे टेवस पॉनि का पेस्ट चामिल कर दिया ता अब मैं प्रेशर कुकर में टालूगी और इसको में प्रेशर कूकर घुक नहीं मैं टाल दियाक ममचा सब्सक्राइब पानी वाधना पानी पाई देलें मुध्य पानी इसमें भड़ करों न भड़ दो तो अब इसको पॉटलीया विसल लगा देंगे, तेज आज पर दो विसल लेंगे और हलकी आज पर इसे 35 से 40 से 45 मिनिट इसे पकाना है तो मैंने इसे exactly 40 से 45 मिनिट पकाया बहुत अच्छी तरह से गल गई हैं बोटियां अब मैंने इसको फिर से ये बड़े वाले पतीले पे निकाल लूँगी कूकर का काम हो चुका है क्योंकि स्टर करना होगा तो स्टर करने में ये बोटियां टूटने का खरचा है तो मैं इसको बड़े बरतन में निकाल लूँगी निकाल लिया है, मैंने अब इसमें उपर जितना पी रोगन है वो निकाल लेगे, क्यूंकि अमोमन, क्या होता है, जब आठा शामिल कर देतों, तो सारा रोगन कहीं गायब हो जाता है, तो हमेशा निहारी में इस स्टेच पर रोगन अलग कर लें, तो मैं ये रोगन अलग कर देर भर के लिए है तो मुझे क्योंकि थोड़ी सी रनी पसंद है लेकिन अगर आपको थोड़ी गाड़ी पसंद है तो आप धाई चम्मच तक भर के ले सकते हैं यहाँ पर मैंने चार टीस्पून लालमिश का पॉडर लिया है और साथ ही में यह जो नियारी का मसाल है यह मैं सारा डाल दूँगी सिर्फ मैं एक चम्मच थोड़ा सा बचाऊंगी बगार के लिए उपर से थोड़ा से डालने के लिए एक चम्मच के करीब थोड़ा बचाऊंगी बस यह हो गया अब मैं इसमें पानी डालते हुए इसको मिलाकर गोल सा बना लूँगी ताकि आटे में मजा नहीं रहता है तो मैंने थोड़ी और एक्स्ट्रा मिर्ष डाली मिर्ष का पाउडर डाला और पानी डालके अच्छा घोल बना लिया अब इसमें उबलते हुए मैंने निहारी चढ़ा दी थी तो निहारी पक रही है इसमें मैं भी घोल डालूंगी और लगाता हिलात जालने के बाद दो आपने पтब तक खिलाते रहन ज नजा बाद प्कत्राये स asks में मिर्ष ऑने ब्लाने के बताहिए मिर्ष बहलते हैं य Tiffany इस स्टेश पर डाली içी तो जाएका रहता है तो अब इसल्गी बन्रेले स्टेश पर जबस्टर अगर आपने नहीं पकाया तो जो आटा डाला है वो कच्छा रह जाएगा और नहारी सरने के बहुत जादे चांसे होते हैं तो आटा डाले के बाद पकाना ज़रूरी है आदे घंटे यह पकाएंगे और यह आदे घंटे मैंने पका लिए अब इसमें थोड़ा में नीबू का और बगार और बगे त यह बगार तैएर है इसके उपर डालेंगे और नहारी की फाइनल गार्री आटा और थो किया गगए थी तो यह दो क्रती प्रश्चा कर बगते तो जब सर्व करते वक्च्छते में थोड़ा थो दो ची जामिल कर दिया था तो यह देखे तो मैंने अभी इसी स्टेज पर थोड़ी पतली दिख रही है लेकिन जब ठंडी होई थी तो बहुत गाड़ी हो गई थी मतलब इतनी गाड़ी जितनी जरूरत होती है तो बस यह निहारी बन गई है अलहम्दुलिल्ला इसे गार्निश करेंगे और शीरमार के साथ इसे सर्फ करें शीरमार की रेसिपी औरेटी चैनल पर अप्लोड़ेड है तो आप उससे गोजू कर सकते हैं और इसका मजाले निहारी बन कर तेयार है